सबसे पहले दोस्तों अगर बड़ौदा बिलीवर्स के बारे में बात करें तो निशांत चंगीवाला दोस्तों ये ओपनिंग करती है। लास्ट मैच के अंदर भी इन्होंने ओपनिंग की थी और लास्ट मैच के अंदर भी मैंने इनको की प्लेयर्स के अंदर रखा हुआ था। विकेट कीपिंग ऑप्शन के लिए इनको ही मैंने पिक करवाया था, क्योंकि दोस्तों इनका रिकॉर्ड थोड़ा सा बेटर रहा है अगर कंपेयर करें दूसरे प्लेयर्स के साथ में। साथ में दोस्तों आपको विकेट कीपिंग से भी ये अच्छे खासे पॉइंट देने के चांसेस यहाँ पे रहने वाले हैं। श्रेया की बात करें दोस्तों ये भी विकेट कीपिंग ऑप्शन के अंदर आती है। लास्ट मैच के अंदर फ्लॉप रही थी, उन्नीस मैचेज के अंदर एक सौ अठावन रन इनके नाम रहे हैं। पंक्ति राणा दोस्तों ये इस टीम की कैप्टन रहने वाली है। चार मैच खेले हुए हैं अभी तक, बाईस रन मात्र ही इनके नाम रहे हैं। वहीं पर जानवी रावल ने दो मैच खेले हुए हैं, दो मैच के अंदर चार रन। वहीं पर दोस्तों भूमि राठौड़ ये बड़ौदा अंडर नाइनटीन की प्लेयर रहने वाली है। तो दोस्तों हर मैच के अंदर तकरीबन तीन या चार ओवर आपको ज़रूर डाल के देने वाली है। सत्रह मैचेज के अंदर सात सॉरी तेरह मैचेज के अंदर सात विकेट इनके नाम रहे हैं। वहीं पर अक्षरा तिवारी दोस्तों ये भी अंडर नाइनटीन की प्लेयर रहने वाली है दोस्तों। नौ मैचेज के अंदर सैंतालीस रन चार विकेट ज़रूर इनके नाम रहे हैं, लेकिन अंडर नाइनटीन के अंदर इतने विकेट इनको नहीं मिले थे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे थोड़ी सी लोकल प्लेयर्स रहने वाले तो यहाँ पे विकेट मिलने के चांसेस भी रहते हैं। साथ में दोस्तों बैटिंग से भी अच्छी खासी ये हिटिंग आपको करके दे सकती है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी अच्छी ऑप्शन यहाँ पे रहने वाली है। यहाँ पे दोस्तों एन खातिक को लास्ट मैच के अंदर मैंने पिक करवाया था, बहुत कम लोगों ने इनको पिक कर रखा था। ये भी दोस्तों अंडर नाइनटीन की प्लेयर रह चुकी है और सत्रह मैच के अंदर छब्बीस विकेट अभी तक निकाल चुकी है। लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट निकाले थे, लास्ट छः इनिंग्स के अंदर नौ विकेट अभी तक ये निकाल चुकी है। यहाँ पर दोस्तों सनिया सनिया बैरिया की बात करें सत्रह मैच के अंदर तेईस विकेट, लास्ट मैच के अंदर भी दो विकेट इन्होंने निकाले थे। रिया त्रिवेदी दोस्तों लास्ट मैच के अंदर इन इन्होंने बॉलिंग ज़रूर की थी, लेकिन पूरा ओवर इन्होंने नहीं किया था। दो बॉल मेरे ख्याल से दो बॉल इन्होंने की थी, उस पे के बाद में इनको हटा दिया गया था। भूमिका पटेल दोस्तों ये भी तकरीबन तीन चार ओवर करती है। लास्ट मैच के अंदर तीन ओवर इन्होंने किए थे। पंद्रह मैचेज के अंदर बावन रन नौ विकेट इनके नाम रहे हैं। लास्ट मैच के अंदर एक विकेट ये भी निकाल गई थी। वहीं पर दोस्तों निराली की बात करें तो इनकी ना तो बैटिंग आई थी ना इनकी बॉलिंग आई थी। बाकी दोस्तों यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा प्लेयर्स रहने वाले हैं जिनका रिकॉर्ड मुझे अभी तक मिला है, वो रहने वाले दोस्तों यहाँ पे नीरव पटेल तीन मैच के अंदर ग्यारह रन। वहीं पर केशवा केसा पटेल की बात करें तो ये अभी तक ड्रीम इलेवन के अंदर ऐड नहीं की है, लेकिन ये स्क्वाड के अंदर रहने वाली है। पाँच मैच के अंदर सिक्सटी थ्री रन ग्यारह विकेट इनके नाम रहे हैं। बड़ौदा वॉरियर्स की टीम के अंदर भी दोस्तों एक दो प्लेयर रहने वाले हैं जो बड़ौदा अंडर नाइनटीन की तरफ से खेल चुके हैं। उनके अंदर दोस्तों जितने अच्छे प्लेयर आपको नहीं दिखने वाले। बाकी बड़ौदा अंडर नाइनटीन की जो स्क्वाड के अंदर जो प्लेयर्स रही थी वही आपको यहाँ पे की प्लेयर के अंदर मिलने वाली है। धरती राठौर दोस्तों ये ओपनिंग करती है, बाकी ये कभी कभी बॉलिंग कर लेती है, लेकिन दोस्तों रेगुलर ये बॉलर नहीं रहने वाली, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था। लास्ट मैच के अंदर कोई विकेट इनके हाथ नहीं लगा था और बैटिंग के अंदर भी जल्दी ये आउट हो गई थी। थोड़ा सा मुझे पहले भी शक था दोस्तों इसके ऊपर, क्योंकि नौ मैच के अंदर दो सौ सैंतालीस रन जो रहे हैं इनमें से दो दो पारियाँ आई हुई है वो ओडीआई के अंदर आई हुई है। लास्ट तीनों टी ट्वेंटी के जरिए पूरी तरीके से फ्लॉप रही है। बाकी बॉलिंग की कोई गारंटी नहीं है कि ये आपको बॉलिंग करके देने वाली है या नहीं।
जविता फर्नांडिस ने दस मैचेज के अंदर चौवालीस रन बनाए हैं। वहीं पर दोस्तों खुशी वसवा की बात करें दोस्तों तो लास्ट मैच दोनों मैचेज के अंदर बहुत सारे लोगों ने इनको पिक कर रखा था। दो मैच ये खेल चुके, दोनों मैच के अंदर दो दो, दो रन इनके नाम रहे हैं। अमृता दोस्तों आठ मैचेज के अंदर सतानवे रन, लास्ट मैच के अंदर पच्चीस रन जरूर इन्होंने बनाए थे। सेजल सेजल लुनावत दोस्तों ये रिसेंटली बॉलिंग नहीं कर रही है, लेकिन दोस्तों ये बॉलिंग भी कर लेती है। बीस मैच के अंदर दो सौ पाँच रन पाँच विकेट इनके नाम रहे हैं। लास्ट मैच के अंदर चौदह रन इन्होंने बनाए थे। जानकी राठौड़ की बात करें दोस्तों ये बड़ौदा अंडर नाइनटीन की प्लेयर रहने वाली है। नौ मैच के अंदर एक सौ तेरह रन तेरह विकेट इनके नाम रहे। लास्ट अगर पाँच चार इनिंग्स की बात करें लास्ट चार इनिंग्स के अंदर सात विकेट ये निकाल चुकी है। लास्ट मैच के अंदर भी इन्होंने दोस्तों विकेट निकाला था, एक विकेट इनके हाथ लगा था। नैन्सी पटेल दस मैच के अंदर छत्तीस रन छः विकेट इनके नाम रहे हैं। लास्ट मैच में इनको कोई विकेट नहीं मिला था। वहीं पर दोस्तों अगर कृष्णा मिस्त्री की बात करें तो लास्ट मैच के अंदर भी ये खेली थी। लास्ट दोनों मैचेज के अंदर इन्होंने बॉलिंग नहीं की थी, लेकिन ये भी बॉलर रहने वाली है। ग्रैंड लीग की अगर आप रिस्क की टीम बना रहे हो तो आप इनके ऊपर इन्वेस्ट कर सकते हैं। सोलह मैच के अंदर नौ विकेट इनके नाम रहे हैं। डोली जांगिड़ ने सात मैच में सड़सठ रन एक विकेट। वहीं पर दोस्तों अगर रेखा सरोज की बात करें थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन रहने वाला है, क्योंकि लास्ट दोनों मैचेज के अंदर ये पूरे ओवर कर रही है, लेकिन विकेट नहीं हाथ नहीं लग रहा है, तो हो सकता है दोस्तों इस मैच के अंदर ये विकेट निकाल के दे सकती है। चार मैच के अंदर तीन विकेट इनके नाम रहे हैं। शिवांगी पटेल की दोस्तों अभी तक बैटिंग नहीं आई है, एक मैच इन्होंने खेला हुआ है। यहाँ पर दोस्तों एक्स्ट्रा प्लेयर्स की बात करें वो रहने वाली है अंशु प्रसाद, छः मैचेज के अंदर उनचास रन चार विकेट। जिनल पटेल की बात करें नौ मैचेज के अंदर एक सौ चौवन रन चार विकेट इनके नाम रहे हैं। अगर ये खेलते हैं तो आप इनको भी पिक कर सकते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पर dream11 team के अंदर अगर देखें तो जैसा कि मैंने आपको रिकॉर्ड बताया दोस्तों, तो जॉन फर्नांडिस ओपनिंग ज़रूर करती है दोस्तों, लेकिन इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं रहने वाला। वहीं पर दोस्तों अगर बिलीवर्स के अगर बॉलर्स की बात करें तो वहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बॉलिंग यूनिट आपको देखने को मिलने वाला है दोस्तों, तो इनके चलने के थोड़े चांसेस यहाँ पे कम रहने वाले हैं। वहीं पर दोस्तों एन चंगी वाला थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन यहाँ पे रहने वाला है, क्योंकि ये ओपनिंग ये भी करने वाली है, तीनों के तीनों ओपनर रहने वाले दोस्तों विकेट कीपिंग के लिए। तीनों में से आप किसी एक को यहाँ पे पिक कर सकते हैं। चंगी वाला थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों ये विकेट कीपिंग के साथ साथ ओपनिंग करेगी, तो लास्ट मैच के अंदर भी बारह तेरह रन इन्होंने किए थे। वहीं पर दोस्तों श्रेया पटेल का भी रिकॉर्ड अच्छा रहा है, लेकिन दोस्तों जॉन फर्नांडिस का रिकॉर्ड थोड़ा सा ख़राब रहा है। जितने पॉइंट इन्होंने दिए थे सारे सारे तकरीबन विकेट कीपिंग से इनके ज़्यादातर आए थे। वहीं पर दोस्तों अगर बैट्समैन के अंदर अगर देखें तो यहाँ पे मैंने तीन बैट्समैन को यहाँ पे पिक किया हुआ है। एस स्टैलिन की बात करें दोस्तों तो ये भी अच्छी ऑप्शन यहाँ पे रहने वाली है, क्योंकि ये आपको दोस्तों बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी आपको करके देने वाली है दोस्तों। और तकरीबन हर मैच के अंदर लो स्कोरिंग एनकाउंटर हो रहे हैं, तकरीबन एक मैच को छोड़ के हर मैच के अंदर दोनों साइड से हर मैच के अंदर तकरीबन ऑल आउट जैसी सिचुएशन बन रही है। तो दोस्तों हो सकता है इस मैच के अंदर बैटिंग के साथ में आपको ये बॉलिंग से भी पॉइंट आपको दे सकती है। डी अजय कुमार की बात करें दोस्तों तो ये थोड़ी सी अच्छी ऑप्शन रहने वाली है। धरती राठौर दोस्तों ये ओपनिंग करती है, लेकिन दोस्तों अगर इनका रिकॉर्ड देखें तो सेकंड लास्ट मैच के अंदर पाँच विकेट इन्होंने ज़रूर निकाले थे, लेकिन ये रेगुलर बॉलर नहीं रहने वाली। ऐसा मैंने लास्ट वीडियो के अंदर भी बताया था कि वहाँ पे भी यहाँ रिस्की रहने वाले, तो बहुत सारे लोगों ने इनको लास्ट मैच के अंदर भी पिक कर रखा था और कैप्टन वाइस कैप्टन तकरीबन चालीस परसेंट लोगों ने इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी रखा हुआ था। एस बारिया दोस्तों ये भी अच्छी ऑप्शन यहाँ पे रहने वाली है, ये आपको पूरे के पूरे चार ओवर करके देने वाली है। हर मैच के अंदर ये विकेट निकाल रही है, लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट निकाल गई थी, लास्ट दोनों मैच के अंदर तीन तीन विकेट इनके नाम रहे हैं। बाकी दोस्तों ऑलराउंडर्स की अगर बात करें तो ऑलराउंडर्स के अंदर दोस्तों के वसवा को यहाँ पे दोस्तों मैं ड्रॉप करने वाला हूँ। दो मैच इन्होंने खेले, दो मैच के अंदर दो दो रन ये बना पाई है और थोड़ा सा लो ऑर्डर के अंदर भी खेल रही है। एस लूनावत अच्छी ऑप्शन यहाँ पे रहने वाली है, हो सकता है आपको ये बॉलिंग भी करके दे सकती है। साथ में दोस्तों बैटिंग से इनके अच्छे खासे पॉइंट हर मैच के अंदर आ रहे हैं। रिसेंटली अगर रिकॉर्ड देखें तो हर मैच के अंदर ये दस पंद्रह रन का अच्छा खासा स्कोर कर रही है। वहीं पर दोस्तों अगर भूमिका पटेल की बात करें तो ये आपको पूरे के पूरे चार ओवर करके देने वाली है, थोड़ा सा बेटर ऑप्शन यहाँ पे रहने वाला है। वहीं पर दोस्तों बिलीवर्स की बॉलिंग यूनिट थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग रहेगी दोस्तों, इनके हाथ में विकेट लगने के चांसेस भी ज़्यादा रहने वाले हैं। अगर वॉरियर्स के अगर प्लेयर्स की रिकॉर्ड को अगर यहाँ पे देखें तो वॉरियर्स के पास में दोस्तों इतने अच्छे बैट्समैन नहीं रहने वाले, तो यहाँ पे बिलीवर्स के अगर बॉलर्स को अगर आप यहाँ पे रखते हो तो उनको विकेट मिलने के चांसेस यहाँ पे ज़्यादा बनने वाले हैं। यहाँ पे दोस्तों अगर तीसरे ऑप्शन की बात करेंगे तो वो रहने वाले हैं अक्षरा तिवारी। दोस्तों इनके ऊपर ध्यान रखिएगा, ये भी बड़ौदा अंडर नाइनटीन की प्लेयर रह चुकी है और लास्ट मैच के अंदर चार ओवर इन्होंने किए थे दोस्तों। साथ में तो बैटिंग भी ये अच्छी खासी कर लेती है। और दोस्तों अगर इनका रिकॉर्ड देखें तो अंडर नाइनटीन के अंदर ज़रूर इनको इतने विकेट नहीं मिले थे, लेकिन यहाँ पे लोकल प्लेयर रहने वाले तो वहाँ पे विकेट मिलने के चांसेस भी ज़्यादा यहाँ पे रहने वाले हैं। के मिस्त्री को दोस्तों ग्रैंड लीग टीम के अंदर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर इनका रिकॉर्ड देखें तो रिसेंटली ये बॉलिंग ज़रूर नहीं कर रही है, लेकिन इनका रिकॉर्ड थोड़ा सा दूसरे प्लेयर्स के साथ में कंपेयर करें थोड़ा सा अच्छा रहा है, लेकिन लास्ट दोनों मैचेज के अंदर इन्होंने बॉलिंग नहीं की है। वही दोस्तों अगर बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करें, मैंने यहाँ पर चार बॉलर्स को पिक किया हुआ है। जे अजय भाई राठौड़ दोस्तों तो ये थोड़ी सी अच्छी ऑप्शन यहाँ पे रहने वाली है, क्योंकि हर मैच के अंदर ये बॉलिंग करने वाली है दोस्तों, पूरे के पूरे चार ओवर ही डालने वाली है और लास्ट दोनों मैचेस के अंदर भी विकेट निकाले हुए हैं। और उसके अलावा दोस्तों तो ये भी बड़ौदा अंडर नाइनटीन की प्लेयर रह चुकी है, वहाँ पे भी हर मैच के अंदर ये विकेटें निकाल रही थी, तकरीबन हर मैच के अंदर एक दो विकेट ये ज़रूर निकालती थी अंडर नाइनटीन की टीम में जब ये रही थी। वहीं पर दोस्तों अगर भूमि राठौड़ की बात करें तो ये भी अंडर नाइनटीन की प्लेयर रहने वाली है। बिलीवर्स की तरफ से दोस्तों ये इनके की बॉलर में से एक रहने वाली, लास्ट मैच के अंदर तीन ओवर शायद इन्होंने किए थे, हो सकता है इस मैच के अंदर पूरे चार ओवर आपको डाल सकती है। लास्ट मैच के अंदर ज़रूर इनको विकेट नहीं मिला था। वहीं पर दोस्तों अगर दूसरे प्लेयर्स की बात करें तो आर सरोज आर सरोज को फिलहाल मैंने यहाँ पे पिक किया हुआ है। अगर आप चाहें दोस्तों आर सरोज को यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हैं। चार मैच के अंदर तीन विकेट इनके नाम रहे हैं। वहीं पर दोस्तों अगर आर सरोज को आप यहाँ पे डी जांगिड़ की जगह रिप्लेस करना चाहें तो ये भी अच्छी ऑप्शन रहने वाली है। दोनों की दोनों दोस्तों वॉरियर्स की प्लेयर रहने वाली है। वहीं पर दोस्तों डी जांगिड़ का इतना अच्छा रिकॉर्ड अभी तक नहीं रहा है। बाकी अगर आप इनको रिप्लेस करना चाहें तो आप यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हैं। आर सरोज भी अच्छी ऑप्शन रहने वाली है, बहुत कम लोगों ने पैसे भी इनको पिक किया हुआ है। आर सरोज आपको पूरे चार ओवर करके देने वाले, डोली जांगिड़ का कोई गारंटी नहीं है दोस्तों पूरे चार ओवर करे या ना करे।
यहीं से तो दोस्तों आर सरोज को फिलहाल मैं यहाँ पे पिक कर लेता हूँ। चौथी ऑप्शन जो रहने वाले दोस्तों वो रहने वाली है एन खाती के लास्ट मैच के अंदर दोस्तों मात्र उन्नीस परसेंट लोगों ने पिक किया हुआ था। मैंने इनको कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस के अंदर भी डाला हुआ था। अगर आप लास्ट वीडियो को अगर ध्यान से देखोगे तो उसके अंदर आपको पूरा का पूरा रिकॉर्ड मिल जाएगा। एन खाती दोस्तों ये भी अंडर नाइनटीन के प्लेयर रह रह चुकी है, बड़ौदा की तरफ से ये खेल रही है रिसेंटली और अंडर नाइनटीन के अंदर भी ये विकेट निकाल रही थी। अभी तक सत्रह मैच के अंदर तेईस विकेट इनके नाम रहे। लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट ये निकाल गई थी। बाकी यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर बात करें दोस्तों, आप अक्षरा तिवारी को दोस्तों मैंने यहाँ पे कैप्टन बनाया हुआ है क्योंकि दोस्तों ये बैटिंग के साथ में आपको बॉलिंग भी करके देने वाली है और अंडर नाइनटीन की ये भी प्लेयर रह चुकी है। यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग मैंने पिक नहीं किया हुआ। विकेट कीपिंग के लिए आप यहाँ पे एन सिंह वाला को यहाँ पे पिक कर सकते हैं। और वॉइस कैप्टन की अगर बात करें दोस्तों जे अजय भाई पटेल अच्छी ऑप्शन यहाँ पे रहने वाले है क्योंकि दोस्तों थोड़ा सा टॉप ऑर्डर के अंदर ये बैटिंग भी कर लेती है और साथ में पूरे पूरे चार ओवर आपको करके देने वाली है। अगर दूसरे वॉइस कैप्टन की अगर बात करें दोस्तों वो रहने वाले है एन खातिक, इनको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर दूसरे प्लेयर्स की बात करें दोस्तों तो डी अजय कुमार दोस्तों इनके ऊपर थोड़ा सा ध्यान ज़रूर रखिएगा। बाकी दोस्तों वॉइस कैप्टन थोड़ा सा यहाँ पे रिस्की रहने वाला है, बैटिंग से आपको पॉइंट दे सकती है लेकिन बॉलिंग से ये हर मैच के अंदर बॉलिंग नहीं करती है। अभी तक अभी जितने भी मैच खेले हुए हैं मात्र एक मैच के अंदर सेकंड लास्ट मैच के अंदर इन्होंने बॉलिंग की थी। लास्ट मैच के अंदर एक ही ओवर इनको करने को मिला था और इस मैच के अंदर बैटिंग भी इनकी चलने की थोड़े से चांसेस कम लग रहे हैं क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बिलीवर्स के पास में बॉलर आपको थोड़े से स्ट्रॉन्ग साइड बॉलिंग यूनिट आपको देखने को मिलने वाले, तो इनके विकेट गिरने के चांसेस भी वहाँ पे ज़्यादा रहने वाले हैं। बाकी दोस्तों इनके अलावा कोई भी अगर अपडेट रहता है उसका अपडेट मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट करवा दूंगा। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।